तो दोस्तों Income Tax Department की तरफ से भी लेटेस्ट अपडेट आई है कि एक ऑर्डर इशू हुआ है कि अगर आपके पुराने सालों की कोई डिमांड है, income tax की डिमांड है, तो उसको पूरी तरह से वेव ऑफ कर दिया जाएगा, पूरी तरह से खत्म कर दिया जाएगा। जैसे आपको पता होगा दोस्तों कि budget2024 जब आया था रिसेंटली, हालांकि उसमें कुछ खास बात टैक्स पेयर्स के लिए, इंडिविजुअल्स के लिए कुछ नहीं था, आम आदमी के लिए, लेकिन उसके अंदर एक बात थी क्या कि उसमें बताया गया था, फाइनेंस मिनिस्टर ने बताया था हमारी कि पिछले सालों की जो भी डिमांड है उसको, उसके अमाउंट को खत्म कर दिया जाएगा। इसका मतलब आप लिटिगेशन में ना जाके कि एसएससी परेशान ना हो, लिटिगेशन में जाए, लीगल एक्शन उसके ऊपर कोई लिया जाए, तो इसीलिए उस पुरानी डिमांड्स को गवर्नमेंट ने अब यहाँ पे ऑर्डर दे दिया है कि अब आपको पुरानी डिमांड पे करने की जरूरत नहीं है, वो पुरानी डिमांड आपकी वेव ऑफ कर दी जाएगी, खत्म कर दी जाएगी। तो गाइस मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ पहले income tax के पोर्टल पे, ये मैंने लॉग इन कर लिया है। तो आपको अगर पुरानी डिमांड अपनी को देखनी है तो आप कैसे देख सकते हैं, देखिए पेंडिंग एक्शन में जाएंगे और आप पेंडिंग एक्शन में जब आप नीचे जाएंगे response to outstanding demand पे जब आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको पिछले सालों की अपनी डिमांड दिख जाएगी। जैसे आप इस केस के अंदर देख सकते हैं कि इस केस में असेसमेंट ईयर 2008 की डिमांड है इनकी तीन हजार एक सौ छब्बीस रुपए, गवर्नमेंट ने उसको क्या कर दिया है, एक्सटिंग्विश डिमांड, यानी कि गवर्नमेंट ने इसको पूरी तरह से वेव ऑफ कर दिया है, पूरी तरह से इसको माफ कर दिया गया है। अच्छा, अब ये कौन से सालों की डिमांड है जिसके बारे में बात कर रहा हूं कि कौन से सालों की डिमांड गवर्नमेंट ने माफ करी है और कितने अमाउंट तक की माफ करी है दोस्तों, तो वो हमारा मेंशन है इस ऑर्डर के अंदर। तो गाइस अब पढ़ते हैं ऑर्डर। देखिए ऑर्डर जो है हमारा रिलेट करता है जो आ, हमारा यूनियन बजट आया था दो हज़ार चौबीस पच्चीस का, जिसमें टैक्स प्रपोजल्स के अंदर फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला था हमारी कि पुराने सालों की अगर आपकी कोई भी डिमांड है income tax की, वेल्थ टैक्स की या गिफ्ट टैक्स की, और वो आपकी इकतीस जनवरी 2024 तक आउटस्टैंडिंग है, तो उसको आप माफ कर दिया जाएगा। कितना कितना अमाउंट है पहले जरा एक बार वो देख लेते हैं। तो दोस्तों इसके बारे में बोला गया था कि अगर आपकी इकतीस जनवरी 2024 तक की कोई डिमांड आपके पोर्टल पे नजर आ रही है और वो डिमांड आपकी असेसमेंट ईयर दस ग्यारह की डिमांड तक है, यानी कि असेसमेंट ईयर फाइनेंशियल ईयर आपका क्या हुआ नौ दस, यानी कि असेसमेंट दस ग्यारह तक आपकी कोई भी डिमांड है, उससे पुराने सालों में आपकी कोई भी डिमांड है और वो डिमांड आपकी पच्चीस हजार रुपए तक की है, तो उसको पूरी तरह से क्या कर दिया जाएगा, monetary limit of entries of outstanding tax demand which are to be remitted and extinguished. जैसे मैंने अभी प्रैक्टिकली आपको दिखाया जीएसटी income tax के पोर्टल पे, सॉरी, कि कैसे आपकी डिमांड एक्सटिंग्विश करी है गवर्नमेंट ने, यानी कि अगर आपकी कोई डिमांड दस ग्यारह तक या उससे पहले वाले सालों की है तो पच्चीस हजार रुपए तक की डिमांड है तो आपकी पूरी तरह से माफ कर दी जाएगी। और अगर आपकी असेसमेंट ईयर ग्यारह बारह से लेके असेसमेंट ईयर पंद्रह सोलह तक की कोई डिमांड है और वो दस हजार रुपए तक की है तो उसको भी पूरी तरह से माफ कर दिया जाएगा। दोस्तों ये तो बोला था बजट के अंदर हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने, ठीक है। अब लेकिन गवर्नमेंट ने इसके ऊपर एक कैप लिमिट लगा दी, एक सीलिंग यहाँ पे लगा दिया कि क्या मैक्सिमम आपकी जो डिमांड होगी ये वाली, वो एक लाख रुपए तक की आप जो डिमांड है अपनी वेव ऑफ करवा सकते हो, आप उसको जो है एक्सटिंग्विश करा सकते हो, आप रेमिट करा सकते हो। यानी इसके ऊपर जो लिमिट लगाई है, the remission and extinguishment of the above outstanding tax demand shall be subject to the maximum ceiling of one lakh rupees. अगर आपकी कोई भी एक लाख रुपए तक की मैक्सिमम डिमांड, यानी कि अगर आपकी टोटल डिमांड पुराने सालों की मिला के एक लाख से ऊपर जाती है तो वहां पे सिर्फ आपको एक लाख तक का बेनिफिट मिलेगा। आपकी जो डिमांड है वहां पे जो वेव ऑफ की जाएगी, जो खत्म की जाएगी, वो मैक्सिमम एक लाख रुपए तक की की जाएगी। तो आप समझ रहे हैं गवर्नमेंट ने हालांकि दोस्तों ये एक फायदा तो पहुंचाया है, और ये जो डिमांड आपकी है ये डिमांड किस किस अमाउंट से रिलेट हो सकती है। देखिए अगर आपका कोई भी प्रिंसिपल अमाउंट है टैक्स का और वो डिमांड आपकी income tax में हो, आपकी वेल्थ टैक्स में हो या फिर आपकी गिफ्ट टैक्स में हो, दोस्तों इसके अंदर सारे ही टैक्स यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं जो हमारे लॉ हैं। और साथ ही अगर आपके कोई भी इंटरेस्ट के रिलेटेड डिमांड थी, पेनल्टी थी, आपके ऊपर फीस लगाई थी, सरचार्ज लगाया था, सेस लगाया था, वो सब भी अगर आपका है income tax में, आपके वेल्थ टैक्स में या गिफ्ट टैक्स में, तो उन सबको टोटल मिला के यहाँ पे देखा जाएगा, उन सबको टोटल का आपको जो है वेव ऑफ कर दिया जाएगा। लेकिन लिमिट क्या है, पच्चीस हजार रुपए तक तो है अगर आपकी दस ग्यारह उससे पहले की डिमांड है, और अगर आप दस हजार दस हजार रुपए है अगर आपकी ग्यारह बारह पंद्रह सोलह तक डिमांड है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट देखी जाएगी कि आपकी कितनी होनी चाहिए, एक लाख रुपए तक आपको बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों बहुत सारे इसके बारे में काफी अप्रिसिएशन भी मिली थी फाइनेंस मिनिस्टर को, क्योंकि दोस्तों पहले तो इस केस में कुछ भी बजट के अंदर खास तो पेश हुआ नहीं था, लेकिन अब फाइनली गवर्नमेंट की तरफ से राहत आई कि एक लाख रुपए तक की आपकी पुराने सालों की डिमांड जो है वो वेव ऑफ हो सकती है, वो खत्म हो सकती है। लेकिन लिमिट यहाँ पे ध्यान रखने की मैक्सिमम आपको एक लाख रुपए तक का ही यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है। और दोस्तों एक पॉइंट और यहाँ पे बताया गया इस ऑर्डर के अंदर कि ये जो आपकी जो भी रेमिशन और एक्सटिंग्विशमेंट होगी, आपकी जो पुरानी डिमांड outstanding demand है डायरेक्ट टैक्स में, वो आपकी जो है एप्लीकेबल नहीं होगी टीडीएस वाली डिमांड को। देखिए अगर आपकी टीडीएस या टीसीएस से रिलेटेड कोई भी डिमांड है तो वो इसके अंदर कवर नहीं होगी। आपके ऊपर कोई डिमांड निकाली गई है टैक्स में, income tax में, वो अलग चीज है। हालांकि टीडीएस और टीसीएस की यहाँ पे प्रोविजंस को लेकर अगर कोई डिमांड है तो वो वहां पे उसका वेव ऑफ नहीं है। और गाइस जो यहाँ पे सेकंड नंबर पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिसके बारे में बताया गया है कि consequent to the aforesaid remission extinguishment of entries of the outstanding demand there shall not be requirement of calculation of interest on account of delay in payment of demand under subsection 2 of section 20 of Income Tax Act. Therefore, the same shall not be considered for the purpose of determining the ceiling of 1 lakh rupees. यानी कि जो एक लाख रुपए का आप लिमिट कैलकुलेट करोगे, इसके अंदर जो आपका सेक्शन 220 सबसेक्शन 2 होता है, जिसमें आप क्या करते हो, जिसमें डिमांड अगर आपने लेट पे करी है तो उस पर जो इंटरेस्ट की कैलकुलेशन होती है उसको यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया जाएगा एक लाख की लिमिट के अंदर। तो दोस्तों ये बात आपने ध्यान रखनी है। अगर मैं फोर्थ पॉइंट की यहाँ पे बात करूं, the above remission extinguishment of entries of outstanding demand shall be carried in respect of the each demand entry falling within the monetary limit as specified para 1, जो कि ऊपर बताया गया है। Above starting from the earlier assessment year to the subsequent assessment year subject to the condition the aggregate value of such demand shall not exceed maximum limit of 1 lakh rupees. जिसके बारे में बात कर रहे हैं कि टोटल एक्यूमुलेट करके आपकी देखी जाएगी कि भाई आपकी टोटल अगर 10-11 तक मान लेते हैं आपकी एक लाख दस हजार की डिमांड हो जाती है पुराने सालों की मिला के। लेट्स सपोज आपकी 2005-6 छः सात, सात आठ और नौ दस, टोटल असेसमेंट मिला के आपकी टोटल डिमांड एक लाख दस हजार हो जाती है। तो उस केस में आपको फिर एक लाख रुपए तक का बेनिफिट मिला जाएगा। लेकिन वो आपने ध्यान रखना है, यहाँ पे जो मैक्सिमम लिमिट आपकी दे रखी दे रखी है कि एक एंट्री यहाँ पे जो आपको देखनी है, यानी कि एक साल की जो एक डिमांड है वो पच्चीस हजार रुपए तक का ही आपको बेनिफिट मिलेगा। अगर आपकी दस ग्यारह तक की डिमांड है और ग्यारह बारह से लेके पंद्रह सोलह असेसमेंट की डिमांड है तो फिर वहां पे आपको एक एंट्री जो डिमांड है आपकी अमाउंट कितना है, दस हजार रुपए। सो गाइस ये क्विक अपडेट थी जो मैंने सोचा जल्दी आपको दे दूं कि बजट से रिलेटेड जो भी आई है, जिसमें एक लाख रुपए तक की आपकी पुराने सालों तक की डिमांड गवर्नमेंट ने माफ कर दी है। आई होप वीडियो दोस्तों आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और शेयर तो बनता है, और कमेंट करके अगर आपका कुछ भी क्वेश्चन क्वेरी तो मुझसे पूछ सकते हैं, हम कोशिश करेंगे आपको रिप्लाई देने का। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे लाल बटन को दबाएं ताकि ऐसी वीडियो आपको टाइम टाइम में मिलती रहे। Thank you.